मद्य प्रदेश के देवास कोतवाली थाने में भाजपा से सांसद महेंदर सिंग सोलंकी के खिलाफ शास्के कारा में बाधा सहित विभिन धाराओं में एफाई आर दर्ज हुई है मामला सुभास चोंक में निर्मान धिन पूलिस साहिता केंदर की दिवार के तोड़े जाने का है सिसी टीवी फुटेज में निर्मान धिन पूलिस साहिता केंदर के समीब सांसद खड़े नजर आ रही हैं वहीं कुछ लोग दिवार को पैर से गिराते दिखाई दे रही हैं वहीं इस मामले में सांसद महेंदर सिंग स्वलंकी ने अपना पक्ष रखते हुए इस कारेवाहि को द्वेश्ता पून बताया है जानकारी के नुसार सुभास चोंक में पूलिस सहायता केंदर की गुम्टी लंबे समय से रखी थी जिसे कुछ दिन पहले ही पूलिस ने ही हटवाया था क्योंकि इसकी हालत खस्ता हो चुकी थी अब जब पूलिस ने वहाँ पूलिस सहायता केंदर के लिए पक्का निर्मान करवाना शुरू किया जिसे लेकर देवास S.P. चंदरशिकर सोलंकी और सांसद महेंदर सिंग सोलंकी के बीच तकरार चल रही थी शनिवार की रात पूलिस सहायता केंदर की बनवाई जा रही दिवार को गिरा दिया गया सुभा चोक में लगे सिसिटीवी फुटेज पूलिस ने खंगाले तो रात में कार से वहाँ पहुचे सांसद महेंदर सिंग खड़े नजर आए इसी दोरान कुछ लोग दिवार पर लात मारते देखे जा रही है सिसिटीवी फुटेज का यह वीडियो वारल होने के बाद पूलिस ने कोतवाली थाने में सांसद महेंदर सिंग सौलंकी शिव शर्मा सहीत अन्य आरोपियों के खिलाफ मामना दर्च किया है सांसद महेंदर सौलंकी ने पूलिस की इस कारवाही को दिवेश्ता पुन बताया है उन्होंने कहा कि पूलिस की कारवाही के खिलाफ वह हाइ कोट जाएंगे SP के खिलाफ PIL दर्च करवाएंगे अब हाई कोट उन से पूछेगी कि उक निर्मान के लिए वह राशी कहां से लाए क्या इस निर्मान कारे की परमीशन ली सांसत सौलंकी ने एसपी पर वेपारियों से उक निर्मान के लिए राशी वसूली का आरोप लगाते हुए कहा कि एक वेपारी से पांच लाग उर्पे लिए हैं जिसके उनके पास परियाप्त सब्बूत भी है एक बार आप बेठ जाओ वेपारी उपन बेठा लेते हैं क्योंकि एक वेपारी की दुकान के सामने चोकी थी वहां से इस्थान बदल के यह चार गुना बड़ी है तो विवाद स्वभाविक था वियापारी उमें भी आपस में भीवाद हो रहा था तो मैंने एसपी साहब से कहा था कि आप आज आओ अपन बेठ जाते हैं वियापारियों को बुला लेते हैं वो इस मामने को निप्ता लेते हैं इसके बाद फिर उन्होंने मेरा फोन उठाना बंद कर दिया चोवीस तारी को मैंने उनको पांच बार फोन लगाया उन्होंने मेरा फोन नी उठाया मैं कि locks on है तो मैंने उनसे का कि आप लोग से होए और अप अपनी सैलरी लेते हैं अपका का थाय पह जैतु कि आप śबागते जनदपर्तिनीने करें अब उसको सन्तूस्त करें और कि उन्होंने उन्हें बोला कि मेरी ढु decorum मैं आपका फोन काट रहा हूं और इसा बूलिए फोन काट दिया मैंने फिर फोन लगाया उन्होंने मेरा फिर फोन काट दिया इसके बाद फिर में मोका मुआइना करने के लिए जब उन्होंने मेरी फोन पर बात नहीं सुए तो मैं स्वेया मोका मुआइना करने के लिए स्पॉट पे गया वहाँ पे निर्मानकारी के लिए तैयारी चल रही थी मैंने केवल निर्मानकारी को देखा मोका मौईना किया और मैंने सोच कर मैं आगे बढ़ गया कि इसमें आज़ी साथ से बात करूँका मैं जब महां से आ गया तो मेरी मदर की चुकी तवियत खराब थी तो मैं मेरी मदर को इंदोर हस्पटाल लेकर गया था महां से आने में मुझे देरी हुई तो कारीकरता का लगातार फोन आया की यहाँ पर निर्माण कारे शुरू कर दिया और यह आज ही पूरी चोकी का निर्मान कर देंगे मैं जब यहाँ पर पहुचा तो मुझे लगवग देड़ कोने दो का टाइम हो चुका था चुकि मुझे अगले दिन सुबा आठ बजे के भी पहले बढ़ोद निकलना था वहाँ पे कारिकम था जिसमें डॉक्टर थावर् पार्के दिवार को गिरादर्ए की वर चार रद्द की दिवार थी आप जो विडियो इननोंने जारी किया उस वीडियो में भी सफ़स्ट है कि मैंने उस दिवार को छुआ तक नहीं, मैंने गिराया नहीं, मैं तो अपनी गाड़ी से टिक के खड़ा हुआ था, लेकिन इसके बाद भी इनोंने विद्वेश कुन कारवई करते हुए, मेरे उपर 353 की कारवई कर दी, जबकि 353 की कारवई में किसी लोग सेवा को धमकाऊ मेरे आवाज को दाबाने के लिए, चुकी मैं लगातार उनसे ये बात पूच रहा था, कि चोकी की परमिशन कहां है, है और किस मte से पेशा आया है किस मत्र का पेशा है जिसे आप चोकी का नेर्मान कार करवा रहे हैं तहां पर टेंडर जारी हुआ और किस ठेकेदार को आपने यह छोकी उन्होंने मेरे खिलाब 353 में असर्थे कारवाई कर तो इसमें नगर निगम छेत्र का पूरा मामला है परमिसन की बात भी सामने आ रही है लेकिन पुलीस ऐसा कह रही है कि उनके पाथ जो है जीला मजिस्टेट की बरमिसा ने इसा पुलीस की द्वार का ज़रा बात नंबर दो यह है कि पांस तुछे के साथ 303 पर उन्होंने लगा कर उसको कंटिनुशन बताया है अगर मैंने 323 का उफेंस कर दिया था दो फेर में ही तो एसबी सामने दो फेर में ही ततकाल एफाई आर क्यों नहीं कि उन्होंने दिवार गिरने का इंतजार क्यों किया और दिवार गिरने के बाद फुटेज को खंगाल के मेरी फोटो देखने के बाद उन्होंने 353, 427, 506 और संपत्ती लोग संपत्ती नुक्सान निवरन अधिनियम की धारा तीन में कारवाई क्यों की अब इस तरह की धारा हो गई है तो उन्होंने मेरे जाने के ततकाल बाद कारवाई करते हुए फाई यार दर्ज क्यों नहीं की आप तमाम तत्य बता रहा है राशी को लेकर भी आप दवाल उटा रहा है अगला एक्षन क्या होगा अगला एक्षन यह होगा कि मैं हाई कोट जाओंगा और जिला प्रशाशन के खिलाफ और एस पी के खिलाफ पी आईल दर्ज करवाऊंगा और हाई कोट इन से पूछेग कि आप ये पर्मीशन कहां से लेकर आए हैं और वो जो निर्मानकारी आपने किया है उसकी राशी आप कहां से लेकर आए और किस से वसूल किये व्यापारियों के फोन मेरे पाइद लगातार आ रहे हैं ये व्यापारियों से इस प्रकार के अविद निर्मान करने के लिए व् रहे हैं और आपके आदर्णी एसपी साहब ने पांच लाग रुपिया एक व्यापारी से इस चोकी के निर्मानकारी के लिए ले भी चुके हैं आपका आरोप नहीं है यह मैं सबूत के साथ बता सकता हूँ पुलिस साहता के अंदर के निर्मान के आपके इस बात कभी खुला पारड़ी का कारी करता हूं और हर जोर जुर्मन की तकनी की सेंघर्ष हमारा नारह है हम गाउं गरी मजदूर किसान दली और शोशीतों के लिए काम करने वाले कारई करता हैं इस प्रकार के अगर घूटी करने लोगोई हम भी हमें पर हो जाती है तो इसका मतलब ये नहीं कि गाहों गरी मजदूर किसान और दली सोचित की आवाज उठाना भारती जंता-पाड़ी का कारीकरता बंद पुलीस तैयारी कर रही है कि राज्य सरकार से लेकर लोगसभाइबिया को आप अपना अपना पक्षिक इस तरह से रखेंगे लोगसभाइब के साथ देखिए लोकसभा स्पीकर था आपको मैं यदी मेरे से पूछा जाएगा मेरी कोई बातचीत नी हुई यदी पूछा जाएगा तो मैं अपना जो भी पक्ष होता है मैं पूरी तरह से रखोंगा मेरे उपर असरत्य कारवाई की है एक सामानी व्यक्ति को भी एगर वीडियो देखा के पूछा जाए कि महेंद्र सोलंकी ने दिवार तोड़ी है या नहीं तो जबाब नहीं में आएगा ठीक मैं तो कि निर्माना दिन हो रही थी और दिवार तोड़ने का एक घंबीर मामला सामने आथा क्या पूरा मामला और कैसे पुलिस आरोपियों तक पूछ है कल यह विशे कल से चल रहा था इसमें जहां सुभास शोक देवास जिले का एक अच्यांत समय दिल शिल शेतर है और जैसा कि आप सब जानते हैं मद्यवदेश का देवास जिला पूर में भी कई प्रकार से संप्रदैक तनाव की दोर से गुज़रा है इस देवास जिले के महतपूर्ण व्यपारिक प्रतिश्थानों के मद्य में सुभास शोक पर एक पुलिस सहता केंदर स्थापी था जो जीर निशिन वस्ता में था उस जीर निशिन टूटे-फूटे पुलिस सहता केंदर को आगामी समय के लाइनाडरों को देखते हैं और मैंने और हमाज जिले के कलेक्टर ने निड़ने किया कि इस पुलिस सहता केंदर का जूनोधर किया जाए और जिस तरह से तूटा-फूटा गंदी हालत में इसको सुधार किया जाए कि सम्मन में मेंने निदेश दियने ठे और उनी निदेश में कि अनुक्रम में उस पुलिस सहता केंदर का जूनोधर हो रहाएँ वहां पर मुझे सुशना बिल्या सुबह जब की उसकी निरमाणा दिन दिवार थी वो तोड़़दी गई है और उस दिवार को तोड़ने वा टिवी फुटेज के आदार पर और हमारे उपनिरिक्षर पवन जो कल दिन में महाँपस्ति थे उनके साथ भी जौबदता हुई थी उनके सब को ले ते यह पूरा प्रकर्ण अंडर सेक्षन पीन सो त्रेपन पांसो चे चारजो सत्ताविस चोटिस आइपीसी और सारुजिनिक संपत्ती नुकसान निवर्ण दिन्यों उननिस्तो चौरासी धाराती में पंजीबत किया कि इनके खिलाब किया है सब यह प्रकर्ण मानी सांसद महेंदर सोरंगी और इसमें शिव शर्मा जो पात्रबंडार है यह दो विक्तिस फूटेज में दिखाई दे रहे हैं और अन्य जो दो-तिन लोगी उनकी शिक्त शिक्रूंगी सिना करेंगी उनको भी लाम सांसद जी की भूमी का क्या आइस पूरे घटना करम मे CCTV फूटेज में क्या करते भी दिखाई दे रहे हैं जैसा आपने फूटेज देखा है फूटेज जो वाइरल हुआ उसमें यह दिख रहा है कि किस तरह से वहां पर पहुंचकर जो दिवार को तोड़ा गया है और जो अपने सदीकारियों के साथ जो अबद्रिका हुई है उ कानून आत्में लेते हैं और पुलीस का घर जब सुरक्षित में तो सहर में जनता अपने आपको कैसे सुरक्षित में सुस्करेगी कानून आत्मी देना है सांसत क्या कहीं देखिए मैं जन्दप्रती नितियों को पर सम्मान करता हूं मैं इस लोग तंत्रका देश के सविध जन्दा के प्रती नागरी कुप प्रती और यदि कहीं इस तरह के सवेदेशन विशे होते हैं वहां उनका पुरा सपोर्ट मिलना चाहिए चाहे प्रशाशन हो चाहे पुलीस हो चाहे अन्दे नागरी कुप इस्तिकी हो इन सम्में जे सयोग मिलेगा तो जिला देवास और पहतर और संतिपून जिलों में शामिल होंगे। लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें। घंदेवाद।